सुगास दिको मुझे पता है जब तुमारा फॉन लेक करता है तो तुम्हें काफी ज़्यादा बुरा लगता है क्योंकि तुम चाकर भी सही से गेमपले नहीं कर पाते हो एंड मर जाते हो आप जो बड़े वेडियो यूटुबर्स होते हैं न वो आपकी इस प्रोलम और दु वीडियो को देखने के बात तुमारा जो लेग ये न वह एकदम खतम हो जाने वाला है क्योंकि इस वीडियो कंदर मैंने लेक पिक्स करने के लिए कुछ ऐसी टिप्स एन सैटिंग दिये न जिनको अगर आप फॉलो गरोगे तो आपका लेक ये न वो 100% फिक्स हो जाएगा बट उसके लिए आपको वीडियो को लास्त आपको वोज करना पड़ेगा और हाँ गाइस दिगो मैं रात में उठके वीड लाइक कर देना एंड चेनल को सब्कार कर दो परकॉस आपके लिए इसमें यूर रेम और रोम अब तो इसमें क्या कुछ करना आपको आपको फॉन की स्टोरेज को 50% तक फ्री रखना है अगर आप चाहते हो कि आपके लोएंड डवास में आपका फ्रीवार गेम इस्मूथ ट्रन करें इस्टोरेज को फ्री करने के लिए कुछ नहीं हूं आपको उपने फॉन को ओपन करना है अब या पह जितने वी फॉलतु के अब्लिकेसिन देख रोग सबी फाल्तु के अप्लिकेशं को, आपको आपको कर दोने जो भी फॉलिकेसिन है सब कुछ आपको अनिस्टोन करदना है जो एप्लिकेशन डिसेबल हो सकते हैं उनको आपको डिसेबल करदना है इसके लावा आपको फालतु के फोटोज एड़ वीडियो एड जंग फाइल को भी डिलिक्ट करदना है आपको फालतु का कुछ विए अपने फॉन में नहीं सब्सक्राइब आपके इतने भी कुछ आपको इसे क्लीन करना है इसके बाद इंगे बेदे यहांगे के बाद आपको नीचे जाना है एब आट फॉन में एब आपको जाने वर्जन से बढ़ने के बाद आपके सामने उप्सन आएगा बिल्ड नमबर या फिर MIUI नमबर उसवर आपको इसे 4 से 5 बाद टेप टेप करना एऄ एप गर्ल करने के बाद इसवर क्लिक करने के बाद आपको जाने बादा आपको इसवर आपको सैटिंग देखनू मिलेगी जिसका रहेगा बैक्ग्राउंड प्रोसेस लिमिट इस पर आपको किलिक करना है एंड ये डिफॉल्ट इस टेंडर पर किलिक होगी तो आपको नो बैक्ग्राउंड प्रोसेस पर किलिक करना है इससे आपके बैक्ग्राउंड में कोई भी एप्लीकेशन एक्टिविटी नहीं करेगा और आपको जो आपका phone है वो पूरा 100% आपको game को देगा और इसके लगा सबको ऊपर जाना है उपर आपको आपके phone के यहाँ पर तीन animation देखने हो मिल जाते हैं विंडो animation skill, transition animation skill, animator duration skill तीनो यह जो आप animation देख रहे हो तीनो animation पर आपको off कर देना है तीनो animation को यह से आपको off यहाँ पर कर देना है इससे क्या कुछ होगा जो भी आपका application open होगा जो भी आपके phone में जहाँ भी animation होंगे न वहाँ एकदम फास्ट होंगे जिससे आपके जो phone है न वो काफी ज़्यादा फास्ट चलने लग जाएगा इसको ज़्याद समबात कर लेते है टिप नमर फोर के बारे में टिप नमर फोर होने वाली है गाइस restart your phone अब दोगो आपको अपने game खिलने से पहले अपने phone को एक बार restart आपको कर देना है restart करने से आपको जो पूरा system होता है न वो एकदम restart हो जाता है जो आपके phone के चोटे बोटी glitch होती है न वो भी गाइस restart करने के वज़े से solve हो जाती है तो आपको उने phone को must restart कर लेना है गेम खिलने से पहले इसको ज़्याद समबात करते है टिप नमर फाइव टिप नमर फाइव होने वाली है प्ले गेम विद समूथ ग्राफिक्स अब देखों सीन क्या कुछ है बहुसा अगनंदी क्या कुछ करते है वो अपने ग्राफिक्स को high कर लेते है लाइक इस्टेंडर या फिर अल्टरा अगर आप अपने low end device में अपने ग्राफिक्स को high कर लोगे न तो वहाँ पे आपका फोन बहुत ज़्यादा हीट होगा और उसके लाव आपको गेम भी काफी ज़्यादा लेक करने बाला है तो आपको अमेशा अपने low end device में इस्मूथ ग्राफिक्स परी गेम प्ले करना है और इसके लाव गाइस आपको नीचे अगर high fps की setting आपको देखने को मिल रहे है तो आपको अमेशा जो fps है न उनको अमेशा आपको high रखना है यानि smooth graphics और आपको high fps परी गेम प्ले करना है यह एकदम बैस्ट होता है low end device के लिए आपको टिप नमर 6 में आपको focus mode का use करना है आपको आपको फोन में एक focus mode नाम से एक option होगा इसवर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर आपके बहुत सारे application आजांगे तो यहाँ पर आपको only free fire को छोड़ देना है नीचे और free fire के लावा जितने भी आपर आप application देखरो सभी पर आपको यह से टिक कर देना है और ऊपर से आपको यहाँ से turn on कर देना है जैसे आप turn on कर देते हो यहाँ पर आप सारे कुछ application देख रहे हो free fire को छोड़के सभी application freeze हो चुके है यानि यह वाले application ना ही background में कोई भी activity करने वाले है ना ही यह data लेंगे और ना ही यह RAM को consume करने वाले है आपको जो phone है वो पूरा 100% आपके free fire को ही देगा और आपको free fire game काप भी smooth run करने वाले है आप देखो कुछ-कुछ phone में यह जो focus mode का option नहीं होगा अगर आपके phone में focus mode का option नहीं है फिर भी आप इस चीज को use कर सकते हो उसके लिए आपको क्या कुछ करना है आपको play store को open करना है play store को open करने के बाद आपको उपर search वार पर search करना है kill apps जैसे आप kill app डालोगे तो आपको समरे यह वाला application आ जाएगा आपको same इस एप्लिकेशन को open करना है जैसे आप इस application open कर देते हो सायने में आपको बटन देखनों मिलेगा इस वाले बटन पर आपको क्लिक करना है जैसे आप क्लिक कर देते हो तो यह automatic आपके सभी application को जो आप freeze कर देगा इस तरीके से भी आप focus mode को use कर सकते हो इसको जैसे बात करते है tip number 7 tip number 7 पर आपको क्या कुछ करना है आपको जितने भी फालतू के application जो आपको notification भेशते है सभी की notification को आपको block कर देना है आपने एक चीश नोटिस क्यों होगी जब भी आप low end device on free fire game को खेलते होंगी और कोई भी application अगर आपको notification भेश देता है गेम खेलते है तो वहाँ पर आपको game काफी ज़्यदा लेक करता है तो आपको सभी application के notification को block कर देना है block करने के लिए आपको फान को open करना है आपको setting में जाना है setting में जाने होगा आपको app management में चले आना है यहापर आपके phone के सारे कुछ application आजाएंगे तो आपको जिस भी application की notification को block करना है उस वाले application पर आपको click करना है आपको manage notification पर जाना है आपको notification कुछ इस तरीके से यहाँ से enable होगी तो आपको all out notification को off कर देना है इससे क्या कुछ होगा ये वाला जो application है मुझे कोई भी notification नहीं बेजेगा तो इस तरीके से आपको सभी application की notification को block कर देना है इसको अरगा समबाद कर दें tip number 8 के बारे में tip number 8 में आपको stable internet connection का use करना है देखो कभी कभी क्या कुछ होता है आपके बस अच्छा phone होता है फिर भी high ping की वज़े से आपका जो game manner वह वहाँ पे lag करता है तो आपको में सा अच्छा internet यूज करना है जापे आपका internet अच्छा आता है वही पर बेट कर आपको freeware game को खिलना है अगर आपकी sim में internet सही नहीं आता है तो guys आप अपनी sim को भी change कर सकते हो बढ़ जिस sim में अच्छा internet आता है आपको उसी sim को use करना है यहनि आपको अपनी internet को ठीक टाक रखना है इसमें बात करने ते लास्ट टिप के बारे में सुगास अगर आप सारी कुछ settings को करकर के ठक चके ओ अगर फिर भी आपका लेक फिक्स नहीं उपा रहा तो last में आपको एक ही काम बसता है वो गाईस factory data reset आपको पने phone को एक वार factory data reset कर दो है अब तका factory data reset करने से क्या कुछ होगा आपका phone पहली के तरह एकदम नया जैसा हो जाएगा आपके phone से सब कुछ डिलिक्ट हो जाएगा तो ध्यान रहें जब भी आप factory data reset करो तो आपके phone का जो भी important data है प्यों किसी दूसरे phone में transfer कर दो एड़ factory data reset हो जाने के बाद अपना data वापस से ले लो एड़ उसमें फ्रीपर गेम को दुबारा से रिस्टॉल कर लो एड़ आप दिखोगे आपका गेम एकदम इस्मूतरन करेगा विगोस आपका phone factory data reset हो चुका है तो यहीं थी का setting जो मैंने आपको बता दी सारी setting को एक बार द्यास से समझो अपने phone में apply करो 100% वाई में guarantee लेता हूँ आपका जो लेग है नो वो fix हो जाएगा तो जल्दी से वात के लिए वीडियो को लाइक कर दो बहुत ज्यादा मैनत लगती वीडियो गनाने में तो लाइक करने में कोई भी कन्यूज इमत करना लाइक कर दो सब्सक्राब भी कर दो तो जबते के लिए टाटा एंड बाई बाई